अकबर। प्रारंभिक जीवन। 15 अक्टूबर 1542 को उमरकोट, सिंध, वर्तमान पाकिस्तान में जन्मे। हुमायूं और हमीदा बानू बेगम के पुत्र। मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर के पोते। व्यक्तिगत जीवन। तीन बार शादी की। रुकैया बेगम, बैरम खान की बेटी। सलीमा बेगम, पूर्व में नौकर। जोधाबाई, एक राजपूत राजकुमारी। उनके कई बच्चे थे, जिनमें जहांगीर, उनके उत्तराधिकारी भी शामिल थे। विजय और साम्राज्य विस्तार। मुगल साम्राज्य का विस्तार किया, विजय प्राप्त की। अकबर महान एक कुशल सैन्य नेता और रणनीतिकार थे, जिन्होंने विभिन्न विजयों और अभियानों के माध्यम से मुगल साम्राज्य का विस्तार किया। यहाँ अकबर द्वारा लड़े गए विभिन्न युद्धों और लड़ाइयों के बारे में बताया गया है। एक, उत्तराधिकार का युद्ध 1556 से 1560 उदास स्माइली अकबर के शुरुआती युद्ध उसके अपने रिश्तेदारों और रईसों के खिलाफ लड़े गए थे, जिन्होंने उसके सिंहासन के दावे को चुनौती दी थी। दो, मालवा पर विजय 1561 उदास स्माइली अकबर ने सूरी वंश को हराया और मध्य भारत के एक क्षेत्र मालवा पर कब्जा कर लिया। तीन, गागरोन का युद्ध 1561 उदास स्माइली अकबर ने शक्तिशाली राजपूत राज्य आमेर के कछवाहा साम्राज्य को हराया। चार, चुनार की घेराबंदी 1561 उदास स्माइली अकबर ने चुनार के रणनीतिक किले पर कब्जा कर लिया, जो गंगा नदी को नियंत्रित करता था। पाँच, हाथी गुम्फा का युद्ध 1562 उदास स्माइली अकबर ने ओडिया राजा मुकुंद देव को हराया और ओडिशा पर कब्जा कर लिया। छह, गुजरात विजय 1572 से 1573 उदास स्माइली अकबर ने गुजरात सल्तनत को हराया और इस क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। सात, तुकारोई की लड़ाई 1575 उदास स्माइली अकबर ने बंगाल सल्तनत को हराया और बंगाल पर कब्जा कर लिया। आठ, हल्दीघाटी का युद्ध 1576 उदास स्माइली अकबर ने मेवाड़ के राणा प्रताप सिंह को हराया, लेकिन उन्हें पकड़ने में असफल रहा। नौ, बिहार और बंगाल पर विजय 1574 से 1576 उदास स्माइली अकबर ने अफगान शासक दाऊद खान कर्रानी को हराया और बिहार और बंगाल पर कब्जा कर लिया।
दस आसैन का युद्ध एक हजार पाँच सौ उनासी उदास स्माइली अकबर ने राठौड़ राजा चंद्रसेन राठौड़ को हराया और मारवाड़ पर कब्जा कर लिया। ग्यारह कश्मीर पर विजय एक हजार पाँच सौ छियासी उदास स्माइली अकबर ने कश्मीर पर कब्जा कर लिया और इसे मुगल साम्राज्य में शामिल कर लिया। बारह सिंध विजय पंद्रह सौ नब्बे से पंद्रह सौ तिरानवे उदास स्माइली अकबर ने सिंध सल्तनत को हराया और सिंध पर कब्जा कर लिया। तेरह देवर की लड़ाई एक हजार पाँच सौ बानवे उदास स्माइली अकबर ने बलूच जनजातियों को हराया और मुगल साम्राज्य की पश्चिमी सीमाओं को सुरक्षित किया। एक मजबूत केंद्रीकृत प्रशासन की स्थापना की। धार्मिक और सामाजिक सुधार। सुलह कुल सार्वभौमिक सहिष्णुता की अवधारणा प्रस्तुत की गई। अंतर्धार्मिक संवाद और बहस को बढ़ावा दिया। गैर मुसलमानों पर जजिया कर समाप्त कर दिया गया। विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित किया और सती प्रथा को हतोत्साहित किया। कला, वास्तुकला और साहित्य का समर्थन किया। शासन। हुमायूं की मृत्यु के बाद तेरह वर्ष की आयु में एक हजार पाँच सौ छप्पन में सिंहासन पर बैठे। शुरुआत में उनके रीजेंट बैरम खान ने मामलों को संभाला, लेकिन अकबर ने 1560 में नियंत्रण अपने हाथ में ले लिया। 1605 में अपनी मृत्यु तक उनचास वर्षों तक शासन किया। प्रशासनिक सुधार। मनसबदारी प्रणाली, सैन्य शक्ति के आधार पर अधिकारियों की रैंकिंग शुरू की गई। वजन, माप और मुद्रा की एक समान प्रणाली स्थापित की गई। एक मजबूत खुफिया नेटवर्क बनाया गया। परंपरा। अकबर की विरासत बहुत गहरी और दूरगामी है, जिसने भारतीय इतिहास, संस्कृति और समाज के विभिन्न पहलुओं को प्रभावित किया है। उनकी विरासत के कुछ प्रमुख पहलू इस प्रकार हैं। एक एकीकृत भारत। अकबर ने भारत के अधिकांश भाग को एकीकृत करके एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया जो सदियों तक चला। दो सहिष्णुता और धर्मनिरपेक्षता। अकबर ने सहिष्णुता, धर्मनिरपेक्षता और धार्मिक सद्भाव को बढ़ावा दिया, जिससे विभिन्न धर्मों के लोग शांतिपूर्वक सहअस्तित्व में रह सके। तीन प्रशासनिक सुधार। अकबर ने मनसबदारी प्रणाली सहित कुशल प्रशासनिक प्रणालियों की शुरुआत की, जिसने कुलीन वर्ग और सेना को संगठित किया। चार आर्थिक समृद्धि। अकबर के शासनकाल में महत्वपूर्ण आर्थिक विकास, व्यापार विस्तार और सांस्कृतिक विकास हुआ।
पाँच, सांस्कृतिक पुनर्जागरण। अकबर ने कला, साहित्य, संगीत और वास्तुकला को संरक्षण दिया, जिससे भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण हुआ। छह, मुगल वास्तुकला। अकबर ने ताजमहल, फतेहपुर सीकरी और हुमायूं के मकबरे जैसी प्रतिष्ठित इमारतों का निर्माण कराया, जो मुगल वास्तुकला का प्रदर्शन करती हैं। सात, दीन इलाही। अकबर ने दीन इलाही नामक एक समन्वयकारी धर्म की शुरुआत की, जिसमें विभिन्न धर्मों के तत्वों का मिश्रण था, जिससे एकता और समझ को बढ़ावा मिला। आठ, शिक्षा और अध्ययन। अकबर ने शिक्षा को प्रोत्साहित किया, स्कूलों और पुस्तकालयों की स्थापना की और महत्वपूर्ण कार्यों का फारसी में अनुवाद कराया। नौ, सैन्य सुधार। अकबर ने सेना का आधुनिकीकरण किया, नई रणनीति, तोपखाने और पैदल सेना की संरचना शुरू की। दस, स्थायी प्रभाव। अकबर की विरासत उसके शासनकाल से आगे तक फैली हुई है, जिसने सदियों तक भारतीय इतिहास, संस्कृति और राजनीति को प्रभावित किया है। सबसे महान मुगल सम्राटों में से एक माना जाता है। कला को संरक्षण दिया, जिससे मुगल वास्तुकला, चित्रकला और साहित्य का विकास हुआ। एक मजबूत, स्थिर साम्राज्य की स्थापना की जो सदियों।